नमस्कार, जय जोहार, chhattisgarh tak पर आपका स्वागत है। मैं हूं अक्षय दुबे साथी और मेरे साथ है Mayank Thakur. CG roundup show चहेता शो है आपका और इस पर आज हम बात करेंगे कि छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी खबर आज की क्या है और छत्तीसगढ़ के विधानसभा में, छत्तीसगढ़ की सियासत में किन चीज़ों को लेकर आज हंगामा बरपा, किन चीज़ों को लेकर बयानबाजियां सामने आई है, लेकिन छत्तीसगढ़ के युवाओं की बल्ले बल्ले होने वाली है, इसको लेकर इसमें कोई दो राय नहीं है मयंक, क्योंकि तैंतीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होनी है, भर्ती होनी है और उसके अलावा बयालीस सौ महाविद्यालय यानी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में भी भर्तियां होनी है।
बिल्कुल।
तब तो युवाओं की लॉटरी लग गई। तो पहले शुरुआत तो इसी खबर से करते हैं।
बिल्कुल।
आप जानकारी दीजिए कि आखिर बृजमोहन अग्रवाल ने, स्कूल शिक्षा मंत्री ने क्या कुछ ऐलान किया है।
बिल्कुल अक्षय, छत्तीसगढ़ में जिस तरह से साय सरकार आने के बाद लगातार युवाओं में ये चीज इंतजार था कि युवाओं को भर्ती प्रक्रिया कब होगी। कई विभागों में सालों से भर्ती प्रक्रिया रुकी हुई है, खासकर शिक्षा विभाग की बात करें, शिक्षा विभाग को लेकर जो है शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने बयान दिया है कि स्कूल शिक्षा विभाग की जो रुकी भर्तियां हैं वो उसको लेकर समयबद्ध तरीका से भर्ती की जाएगी। ना केवल समयबद्ध बल्कि उन्होंने तारीख भी बता दी है, एक साल के भीतर ये भर्तियां की जाएंगी और इसके लिए पूरी तरह से सरकार तैयार है। इसके लिए रूपरेखा बनाई जा रही है, ना केवल हिंदी मीडियम बल्कि इंग्लिश मीडियम के लिए भी स्वामी आत्मानंद स्कूल के लिए भी भर्तियां की जाएंगी। इस तरह से उन्होंने बयान दिया है। इसके अलावा उन्होंने और भी कई चीजें कही हैं। तमाम स्कूलों में सेटअप सुधार करने के लिए आ, ऐसा नहीं रहेगा कि केवल इंग्लिश मीडियम की भर्तियां की जाएगी। सभी स्कूलों में एक जो पीरियड रहेगा, पहला पीरियड जो है योगा, प्राणायाम, इस तरह के जो विषयों का जो पीरियड किया जाएगा। और इसके अलावा उन्होंने पिछली सरकार पर भी टारगेट लिया है कि स्वामी आत्मानंद स्कूलों में जो तमाम जो है डीएमएफ के फंड का दुरुपयोग किया गया है, उस तरह के जो डीएमएफ के दुरुपयोग फंड को भी ये सरकार रोकने का काम करेगी। साथ ही शिक्षा विभाग में और सुधार किया जाएगा और तो और नई शिक्षा नीति को भी अमल करने के लिए साल भर का टारगेट लिया गया है। अक्षय,
बिल्कुल टारगेट तो लिया गया है और विपक्ष पर निशाना भी साधा है बृजमोहन अग्रवाल ने। आत्मानंद स्कूल को लेकर जिस तरीके से ढिंढोरा पीटा गया था बघेल सरकार के वक्त में, लेकिन अब नई सरकार आने के बाद उसका असर दिखने लगा है। नई सरकार अब आत्मानंद स्कूल को भ्रष्टाचार का अड्डा बता रही है। सुनते हैं बृजमोहन अग्रवाल ने क्या कुछ कहा है इन चीज़ों को लेकर, आरोपों को लेकर और नौकरियों को लेकर।
हमारी कोशिश है कि जितनी भी भर्तियां हैं वो एक साल के अंदर में हम पूरी कर दें। जितने भी प्रमोशंस हैं उनको भी हम एक साल में क्लियर करेंगे, जिससे कि शिक्षा के क्षेत्र में जो असंतोष है उसको हम समाप्त कर पाए। जो कॉलेज के बच्चे हैं और ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, जिनको आने जाने में परेशानी होती है, उनको छह हजार रुपये साल का उनको हम ट्रैवल अलाउंस देंगे।
देखिए, एक तो बात हो गई कि नौकरी नौकरी दी जाएगी, लेकिन नौकरी के बाद एक नया कानून भी लाने की बात चल रही है।
धर्मांतरण, धर्मांतरण छत्तीसगढ़ की राजनीति में सबसे ज्यादा चर्चा में रहा है, चाहे वो चुनाव का वक्त हो या चुनाव से पहले जब बघेल की सरकार थी तब भी, और रमन सिंह की सरकार थी तब भी, चाहे वो इलाका जशपुर का हो, चाहे वो इलाका सरगुजा का हो, चाहे वो बस्तर हो, मामला जरूर धर्मांतरण का उठता रहा है।
उससे पहले
लेकिन नई सरकार आने के बाद जो असर दिखा है वो बताइए हमारे दर्शकों को।
बिल्कुल, जो धर्मांतरण का जो विषय है अक्षय, न केवल छत्तीसगढ़ में BJP सरकार में, बल्कि हमने देखा है कि जब जोगी सरकार थी, छत्तीसगढ़ जब राज्य बना, उस दरमियान जो उस, उस दरमियान हम देखा है कि घर वापसी आंदोलन जो बहुत बड़ा मूवमेंट रहा है, दिलीप सिंह जूदेव ने चलाया था। उसके बाद लगातार हमने देखा है कि इस विषय को लेकर जो है बीजेपी आक्रामक रही है। अभी हाल फिलहाल हमने देखा कि पिछली सरकार जो पूर्ववर्ती सरकार थी, कांग्रेस की सरकार, उस पर बीजेपी ने जो है धर्मांतरण का बड़ा आरोप लगाया और यही वजह है कि आदिवासी जो इलाके हैं, खासकर बस्तर और सरगुजा का क्षेत्र है, वहां पर बीजेपी ने पूरी तरह से वोटों में सेंधमारी की है और इस पे इसके पीछे कहीं ना कहीं बड़ा जो है मूवमेंट है वो धर्मांतरण का विषय रहा है, जिसे बीजेपी ने पूरी तरह से उठाया और लोगों की जो है नब्ज पकड़ी है। अब इसके बाद जो धर्मांतरण को लेकर एक कानून बनाने की बात कही गई है विधानसभा पे, और इस जो कानून को लेकर जो है जो है कैबिनेट मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने बयान दिया है कि धर्मांतरण को लेकर लोगों को स्वतंत्रता मिलेगी, उनके ऊपर दबाव पूर्वक कोई ऐसा दबाव ना बनाया जाए जिससे वो किसी भी तरह से धर्म में परिवर्तित हो। इसे लेकर विशेष धर्मांतरण कानून बनाया जाएगा, इसे को लेकर भी विधानसभा पे मुहर लगी है।
सुनते हैं बृजमोहन अग्रवाल ने क्या कुछ कहा है।
हम इसी सत्र में छत्तीसगढ़ में धर्मांतरण रोकने के लिए धर्म स्वतंत्र विधेयक लाएंगे। हम इसी सत्र में राजिम पुन्नी मेले को फिर से राजिम कुंभकल्प मेला बनाने के लिए संकल्प लाएंगे। एक कमांड सेंटर बनाया जाएगा, जिस कमांड सेंटर के माध्यम से 50 लाख बच्चे, 50,000 स्कूलें और 3 लाख शिक्षक, शिक्षिकाएं, लेक्चरर, प्रोफेसर, प्रिंसिपल और फोर्थ क्लास, थ्री क्लास कर्मचारियों सबके ऊपर में अनुशासन में रखकर शिक्षा के स्तर को ऊंचा उठाया जाएगा।
तो ये तो बात हुई धर्मांतरण की, जो छत्तीसगढ़ की सियासत में हमेशा से चली आ रही है। अब बात करते हैं जिसको जिसको लेकर आज विधानसभा में जमकर हंगामा हुआ, न सिर्फ सदन के भीतर बल्कि सदन के बाहर। रीपा, रीपा का नाम छत्तीसगढ़ के हर एक व्यक्ति को पता है, लेकिन अब इस रीपा में लगाम और नकेल कसने की बात सामने आ रही है। छत्तीसगढ़ सरकार इसको लेकर जांच कराने जा रही है और जांच कराने को लेकर Ajay Chandrakar ने विधानसभा के भीतर सवाल उठाए। क्या कुछ कहा Ajay Chandrakar ने मयंक?
अक्षय, जिस तरह से रीपा को लेकर हम बात करें तो पिछली जो सरकार थी, पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार, उनका एक स्लोगन था नरवा गरवा घुरवा बाड़ी।
यही है जो हमार संगवारी नरवा गरवा घुरवा बाड़ी, जो ये जो पूरा स्लोगन के साथ जिस तरह से रीपा को लेकर पूरी तरह से प्रचार प्रसार किया गया और रीपा के माध्यम से स्थानीय जो है महिलाओं को, स्थानीय युवाओं को रोजगार देने के लिए रूरल इंडस्ट्रियल पार्क बनाए गए, बनाए गए। इसे लेकर जो है बीजेपी विपक्ष में रहते हमलावर रही और अब आज सदन पे काफी हंगामा हुआ है। हमने देखा है बीजेपी की जो सीनियर विधायक है Ajay Chandrakar, उन्होंने इसे लेकर सवाल उठाया और इसको लेकर जिस तरह से उन्होंने बयान दिया है कि हम तो सवाल पूछते हैं और सवाल के जवाब में केवल और केवल भ्रष्टाचार निकलता है, तो ये उनका एक तंज था। और जिस तरह से उन्होंने सवाल उठाया उसके बाद जो Ajay Chandrakar ने कहा है हम आपको सुनाते हैं।
उसमें करप्शन और सिर्फ करप्शन दिख रहा है। आप सोचिए ना, दो करोड़ का प्रोजेक्ट रिपोर्ट अस्सी लाख में बनेगा, पचास लाख में बनेगा, क्या है उसमें?
बाइफर्केशन की बात करें आप।
बाइफर्केशन के साथ साथ जो गड़बड़ हुई, अस्पष्टता है, उसकी जांच होनी चाहिए। क्या है, जब हम जांच की मांग करते हैं तो कांग्रेस वालों के पेट में दर्द होता है कि साहब आप लोग जांच की बात करते हैं तो आप लोगों ने सिर्फ भ्रष्टाचार किया पांच साल में, तो हम क्या करें? हम तो पूछते हैं प्रश्न, उसमें निकलता भ्रष्टाचार है, तो हम क्या कर ले?
Ajay Chandrakar के बाद विजय शर्मा डिप्टी सीएम ने भी इसे लेकर काफी सख्त तेवर दिखाए हैं, ये भी दर्शकों को सुना देते हैं।
स्थानों पर रूरल इंडस्ट्रियल पार्क इस तरीके से रीपा ये बना हुआ है। इसमें सदन में आज विषय भी आया था, जिसमें खरीदी की प्रक्रिया विभिन्न स्थानों पर, उसमें प्रोजेक्ट बनाने के लिए भी कई कंपनियों को हायर किया गया। उस कंपनी को हायर करने की प्रक्रिया, उस यूनिट के लिए खरीदने, सामग्री खरीदने की प्रक्रिया, इन सारी प्रक्रियाओं में त्रुटि होना ऐसा पाया गया है। तो जो भी है, पहले तो जांच होनी आवश्यक है किसी भी बात के लिए।
तो ये तो बात हुई रीपा की, और रीपा को लेकर जब सत्ता पक्ष यानी बीजेपी यानी बीजेपी सरकार, साय सरकार जब तंज कसने लगी, जांच की बात करने लगी, तब विपक्ष की ओर से भी तो कुछ प्रतिक्रिया सामने आएगी। चरणदास महंत नेता प्रतिपक्ष ने इसे लेकर बीजेपी पर निशाना साधा है। चरणदास महंत ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
देखिए, जिस हिसाब से जांच की घोषणाएं हो रही है, जांच करने वाले अधिकारी किसकी जांच करेंगे उस पर निर्भर करता है। वो हमारे कार्यकाल के सिर्फ कमियों की ही जांच करेंगे कि वास्तविक बातें क्या है विभागीय, उसकी जांच करेंगे। और मुझे जिस बात का समझ आ रहा है कि ये सिर्फ पुरानी सरकार को, हमारी सरकार को बदनाम करने के लिए जांच कर रहे हैं।
तो ये तो हुई आज की पूरी बात, जिसमें रीपा से लेकर छत्तीसगढ़ में नौकरियों को लेकर, नौकरियों से लेकर अगर बात करें धर्मांतरण की तो इसको भी नया कानून इस पर बनाने की बात कही गई। इसके अलावा भी बहुत सारे फैसले लिए गए, खास तौर पर सिरपुर वगैरह में जो महोत्सव होना है उसको लेकर सरकार ने नए फैसले लिए। और जिस तरीके से अब दिनों दिन लोकसभा का चुनाव करीब आते जा रहा है, वैसे वैसे साय सरकार की सक्रियता भी नजर आने लगी है। बात जब किसानों की उठती है, किसानों की नाराजगी की उठती है, तो उसको मनाने को लेकर सरकार क्या कुछ करेगी ये आने वाले समय में पता चल जाएगा। लेकिन युवाओं को लेकर, युवा युवा क्योंकि खास मसला बना हुआ था अभी, और विपक्ष की ओर से लगातार इस पर निशाना साधा जा रहा था कि युवा को लेकर सरकार की कोई दृष्टि नहीं है, कोई विजन नहीं है। लेकिन इस पर अब हो सकता है कि कुछ लगाम लगे। अब कांग्रेस के पास क्या चारा रहता है आगे घेरने के लिए BJP को? मोदी की एक और गारंटी पूरी होती हुई छत्तीसगढ़ में दिखाई दे रही है, लेकिन केवल तैंतीस हज़ार और पाँच हज़ार मिला दे तो अड़तीस हज़ार नियुक्ति होगी। लेकिन युवाओं के मन में एक सवाल ये भी उठेगा कि ये घोषणा तो कर दी गई है सरकार की ओर से कि एक साल के भीतर भर्ती हो जाएगी, लेकिन अभी आचार संहिता लगने वाला है लोकसभा चुनाव से पहले, तो क्या लोकसभा चुनाव से पहले इसकी प्रक्रिया शुरू होगी? ये सवाल तो बिल्कुल उठता होगा। तो इसका जवाब भी मैं आज आपको बता दूं कि धर्मलाल कौशिक जब chhattisgarh tak ने बात की तब उन्होंने बताया कि आचार संहिता लगने से पहले इसकी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, यानी भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो ये एक बड़ी खबर है हमारे दर्शकों के लिए, छत्तीसगढ़ के युवाओं के लिए। ऐसे ही हम हर रोज हाजिर होते रहेंगे सीजी राउंडअप में छत्तीसगढ़ की बड़ी खबरों को लेकर, छत्तीसगढ़ की सियासी हलचल को लेकर, छत्तीसगढ़ की संस्कृति को लेकर, छत्तीसगढ़ की ताज़ा तरीन खबरों को लेकर, आपके आसपास के मुद्दों को लेकर देखते रहें chhattisgarh tak. नमस्कार, जय जोहार।